नमस्कार दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके mobile में bluetooth connect nahi ho raha hai तो कैसे आप लोग इस problem को सही कर सकते हो। तो दोस्तों, दूसरे डिवाइस में ब्लूटूथ ऑन है और ये रहा वो ब्लूटूथ क्यू थ्री। तो हम चलिए इस ब्लूटूथ के नेम पे क्लिक कर देते हैं क्यू थ्री पे। अभी जैसे हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे कनेक्टिंग तो लिख के आएगा लेकिन कनेक्ट नहीं होगा। तो हमने ब्लूटूथ पे क्लिक करा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो तो यहाँ पे कनेक्टिंग लिखा है लेकिन मेरा ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हो रहा है, राइट। तो आप लोग यहाँ पे लाइव देख सकते हो, मैं फिर से क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कनेक्टिंग तो लिखा है लेकिन मेरा bluetooth connect नहीं हो रहा है। तो कुछ इसी प्रकार की प्रॉब्लम अगर आपके ब्लूटूथ में है और अगर आपका bluetooth connect नहीं हो रहा है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सही करोगे और आप लोग ब्लूटूथ को कैसे कनेक्ट कर सकते हो, यही इस video में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अगर आपको ये video पसंद आए video को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आओ तो आप हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा ऐसी ही useful and interesting tips tricks की video सबसे पहले अपलोड होती रहती हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
तो गाइस, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है और ब्लूटूथ के सेटिंग पे चले जाना है। तो मैं सेटिंग को ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं आता हूँ नीचे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ब्लूटूथ का, आप इस पर क्लिक कर देना या फिर आप स्क्रॉल डाउन करना, इस पर आप क्लिक करते रहना, सेम उसी पेज पे आ जाओगे, है ना। तो आपको आ जाना है सेटिंग में और यहाँ पे ब्लूटूथ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ढूंढ लेना है इस ऑप्शन को। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि दूसरे डिवाइस में ब्लूटूथ ऑन है और वो ब्लूटूथ यहाँ पे शो हो रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे सही करोगे। तो देखो यहाँ पे दूसरे डिवाइस में ब्लूटूथ ऑन है और उसका नेम यहाँ पे दिखा रहा है क्यू थ्री। तो ऐसे करके आपके दूसरे फ़ोन में या फिर दूसरे किसी भी डिवाइस में ब्लूटूथ ऑन होगा तो वो यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सामने आपको एक छोटा सा एरो का यानी ये तीर का आइकन दिख रहा होगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है, ये वाला, ठीक है, ये जो छोटा सा आइकन है। अभी जैसे आप लोग क्लिक कर देते हो दोस्तों, यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले आप लोग चेक कर लेना कि ये तीनों ऑप्शन बंद है या चालू हैं। अगर दोस्तों ये ऑप्शन बंद होंगे ये तीनों, तो आपको इन तीनों ऑप्शन को चालू करना है। इन तीनों ऑप्शन को चालू करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा अनपेयर का, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है अनपेयर पर, तो हम यहाँ पे कर देते हैं क्लिक। अभी जैसे आप लोग क्लिक कर देते हो आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगी। तो जैसे आप लोग अनपेयर पे क्लिक करते हो ऑटोमेटिक पेज बैक हो जाएगा और यहाँ पे सामने आपके सामने यहाँ पे ब्लूटूथ का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो अभी इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको स्क्रॉल डाउन करना जहाँ से आप लोग डेटा ऑन करते हो। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा एरोप्लेन मोड का, तो आप लोग देख लेना इधर उधर कहीं पर मिल जाएगा। और आप लोग एक, एक बार एरोप्लेन मोड पे क्लिक करना, ऑन करना एंड उसके बाद में यहाँ पे एरोप्लेन का सिंबल आ जाएगा आपको। उसके बाद में आप लोग ऑफ कर देना इसको।
बस आप लोग यहाँ पे पाँच से दस सेकंड वेट करेंगे, जैसे आपके फ़ोन में यहाँ पे नेटवर्क और ब्लूटूथ ऑन हो जाता है। उसके बाद में आप वापस से इसी ब्लूटूथ के पेज पे आएंगे और अभी आपको करना क्या है, नीचे आपको एक रिफ्रेश का बटन दिखेगा, आपको रिफ्रेश वाले बटन पे क्लिक करना है, ये वाला ऑप्शन। और जैसे आप लोग क्लिक कर देते हो फिर से यहाँ पे ब्लूटूथ जो भी ऑन होंगे वो ब्लूटूथ यहाँ पे शो हो जाएंगे। अभी आप लोग देखोगे कि आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ, अभी ये ब्लूटूथ है, अभी ये कनेक्ट नहीं हो रहा था। तो चलिए अब मैं यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ, देखता हूँ कि अब मेरी प्रॉब्लम सही हुई और मेरा bluetooth connect हो रहा है या नहीं। तो मैं क्लिक कर देता हूँ इस ब्लूटूथ पे। जैसे हमने क्लिक करा प्रीपेयरिंग कनेक्टेड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अब सक्सेसफुली bluetooth connect हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे mobile फ़ोन में ब्लूटूथ की प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सही हो चुकी है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि bluetooth connect हो चुका है, यहाँ पे कनेक्टेड लिख के आ रहा है। तो यहाँ पर मेरा bluetooth connect हो चुका है सक्सेसफुली, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इससे पहले यही bluetooth connect नहीं हो रहा था, लेकिन हमने जैसे ही सेटिंग को सही करा और यहाँ पे हमारा bluetooth connect होना शुरू हो चुका है। अब यहाँ पे दूसरे डिवाइस से मेरा bluetooth connect हो चुका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। ओके गाइस, तो इस प्रकार से अगर आपके mobile में bluetooth connect नहीं हो रहा है तो आप लोग इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। तो I hope आज की video आपको पसंद आएगी। अगर आपको video पसंद आए video को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आओ तो आप हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल पे हमेशा ऐसे ही useful interesting tips and tricks की video सबसे पहले अपलोड होती रहती है। चलिए आज की इस video को यहीं पर एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।